राधे राधे आप सभी को। जन्माष्टमी पे dhaniya ki panjiri बनाने के लिए बिल्कुल दानेदार प्योर एक बढ़िया सी कुटी हुई धनिया चाहिए होती है। तो आज मैं बना रही हूँ भोज मसाले के साथ, क्योंकि भोज मसाले की जो धनिया पाउडर है ना, बिल्कुल दानेदार, ऐसे लगता है कि बढ़िया सा कूट पीस के बनाया गया है। तो सबसे पहले dhaniya ki panjiri बनाने के लिए गोंद को फ्राई किया जाता है। गोंद लेने के बाद अच्छे से फुला ली है और उसके बाद पंचमेवा। अब यहाँ पे मैं कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया ले रही हूँ भोज की, बिल्कुल प्योर है। इनके सारे ही मसाले बिना लहसुन प्याज यानी कि जैन मसाले हैं। जब धनिया बढ़िया सी घी में भुन जाएगी, एक खुशबू आने लगेगी, तब इलायची पाउडर और हल्का सा एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। ठंडा करने के बाद पिसी हुई चीनी मिलाई जाती है, बढ़िया सा मिक्स किया जाता है इसको। और उसके बाद जो हमने मेवा और गोंद भून के रखी है घी में, उन सब चीज़ों को इसमें डाला जाता है। जन्माष्टमी पे जितने भी लोग यूपी से हैं, मथुरा वृंदावन से हैं, उन सबको इसका महत्व पता होगा। dhaniya ki panjiri बिल्कुल मुख्य प्रसाद होता है, ज़रूर ही लगाया जाता है। आटे की panjiri भी लगाई जाती है, लेकिन dhaniya ki panjiri बिल्कुल मेन होती है। और लड्डू गोपाल जी के भोग में कुछ भी अगर चढ़ रहा हो तो बिना तुलसी दल के वो स्वीकार ही नहीं करते। इस चीज़ को कृष्ण भक्त बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो भोज मसाले ने तो मेरी कृष्ण जन्माष्टमी की शुद्धता बरकरार रखी।